आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं ganesh chaturthi के लिए हम लोग इमेज और पोस्ट कैसे डिजाइन करें फेस्टिवल के लिए। तो फर्स्ट देख सकते हैं मैं एडोबी डॉट फायरफ्लाई में आ चुका हूँ। इस वेबसाइट का मैं लिंक नीचे डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन पे, वहाँ पे जा सकते हैं। मेरे पास आइडिया भी है, ठीक है, मतलब पोस्ट हम लोग को 18 को पोस्ट करना है। देख सकते हैं आज सिक्सटीन हो गया, 16 को मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पे इमेजरी पे भी रिसर्च कर लिया है, सेम इमेज है, ऑलरेडी यूज कर रहे, फ्री है। यहाँ पे अभी क्या ट्रेंड चल रहा है पता है, कार्टूनिस्टिक, थोड़ा सा अनरियलिस्टिक, लाइक रियलिस्टिक नहीं रहेगा। देख सकते हैं मैंने यहाँ पे जितने भी सर्च किए हैं ना, सभी कार्टूनिस्टिक है, मतलब जो पेज दिखा रहा है ना एकदम कार्टून टाइप का ट्रेंड है। तो इसको ध्यान में रखते हुए मैं यहाँ पे प्रॉम्प्ट डालूंगा, ठीक है। तो ये प्रॉम्प्ट को हम लोग क्या करेंगे, निकाल देंगे, ठीक है। और मैं लिखूंगा ganesh गणेश बोलते हैं, ठीक है, ganesh गणेश डालते हैं। तो देखते हैं इसमें क्या इमेज जनरेट होगा। मे बी कार्टूनिस्टिक होना चाहिए, क्योंकि हम लोगों ने जो एग्जाम्पल्स जो प्रॉम्प्ट दिखा था उसमें, और मैं यहाँ पे फोटोशॉप में ऑलरेडी एक कैनवा ले चुका हूँ, ठीक है। इसमें हम लोग उसको इमेज को रिप्लेस करके उसमें मॉडिफाई करके यहाँ पे डालेंगे। देख सकते हैं फाइनली हमारे पास एक आउटपुट आ चुका है, बट मेरे को ये वाला नहीं चाहिए, तो रिफ्रेश कर रहा हूँ। मेरे को थोड़ा सा कार्टूनिस्टिक चाहिए, नॉट रियलिस्टिक, एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का टच चाहिए, क्योंकि अभी फिलहाल के लिए ट्रेंड भी जा रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे इतने सारे जनरेट हो रहा है, फिर भी मैं अगेन जनरेट कर रहा हूँ। और यहाँ पे ऑप्शन भी देख सकते हैं आप, यहाँ पे राइट साइड पे तो डिजिटल आर्ट आपको क्या चाहिए। अगर मैं डिजिटल आर्ट पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे ऑल पॉपुलर्स बोल रहा है, डिजिटल आर्ट के लिए प्रेस करूँगा, जनरेट करूँगा, तो ये क्या करेगा, डिजिटल आर्ट भी दे देगा मेरे को। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा, इसमें रिसर्च कर लीजिए आप लोग, क्योंकि देख सकते हैं डिफरेंट है। तो मैं यहाँ पे ग्राफिक स्टाइल में जा रहा हूँ, ठीक है, ग्राफिक और आर्ट में जा रहा हूँ, और थोड़ा सा यहाँ नियॉन ले रहा हूँ, क्योंकि थोड़ा सा इसमें नियॉन में क्या होता है, वाइब्रेंट रहता है कलर, ओके। तो देखते हैं कौन सा इमेज जनरेट करके देता है एडोबी फायरफ्लाई, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं ये इमेज आ चुका है, ये भी अच्छा है, बट मैं यहाँ पे एक और बार एक और प्रॉम्प्ट डालता हूँ, कार्टून टोन डाल दिया है मैंने, कोई बात नहीं, आप प्रॉम्प्ट पे रिसर्च कर सकते हो। प्रॉम्प्ट क्या होता है मैं प्रॉम्प्ट का बारे में बता देता हूँ। प्रॉम्प्ट एक टेक्स्ट फॉर्म रहता है जो हम लोग डालेंगे, वो एआई टूल जनरेट करके देखेगा। फाइनली देख सकते हैं, वही इसीलिए पेशेंट रहना है, as a graphic designer, as a artist आपको पेशेंट रखना है। देख सकते हैं कितना अच्छा इमेज जनरेट करके दिया है यहाँ पे, कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। अभी मेरे को ये भी पसंद आ रहा है जो सेकंड वाला है और ये फोर्थ वाला है, ये भी बहुत अच्छा है, बट मेरे को अनरियलिस्टिक चाहिए, तो इसमें मैं क्या करूँगा, कुछ मॉडिफाई करने के लिए भी इजी हो इस तरीके का इमेज, इसमें बहुत हम लोग को वर्क करना पड़ेगा। तो मैं फिलहाल के लिए ये लेता हूँ। तो इसको ऊपर कर लेते हैं, Download करते हैं, ठीक है। यहाँ पे Download हो रहा है, कंटेंट अप्लाइड बोल के, ओके। अगेन यहाँ पे जाएंगे हम लोग, फोटोशॉप में जाएंगे और फिर से मैं यहाँ पे इसको क्या करूँगा, ड्रैग करूँगा, ठीक है। ये फर्स्ट वर्क हो गया हम लोग का।
इमेजरी। अब यहाँ पे एक चीज़ का पंगा रहेगा, क्या चीज़ बोलिए, एडोबी फायरफ्लाई ने क्या कर देता है, बाय डिफ़ॉल्ट वो उसका वाटरमार्क यहाँ पे छोड़ देता है। अभी इसको कंट्रोल जेड करेंगे, एक कॉपी लेंगे। सो इस लेयर को मैं रेस्टराइज कर दूंगा। इसको रिमूव करने के लिए इजी है, बट आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा पेशेंस लेना पड़ेगा। मैं इसको रिमूव करके दिखाऊंगा थोड़ा सा, क्योंकि इसका बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है, तो उसमें जाके आप देख सकते हैं, नहीं तो मैं यहाँ आई बटन पे डाल देता हूँ। तो इसको थोड़ा सा स्किप करने वाला हूँ ये पार्ट को मैं। सो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसको रिमूव तो कर दिया है, फिर भी ये थोड़ा सा अच्छा नहीं दिख रहा है, तो आप इसमें वर्क कर सकते हैं, बहुत और भी रिफाइन कर सकते हैं। बट फिलहाल के लिए मैं इसको क्या करूँगा, इसको पूरा यहाँ पे कट आउट कर दूंगा। तो कट आउट करने के बाद ये चीज़ यहाँ से चला जाएगा। तो यहाँ पे जाऊँगा मैं, अभी इसको हम लोग कट आउट करेंगे क्योंकि ये एरिया थोड़ा सा बहुत ही अच्छा नहीं दिख रहा है। तो डब्लू प्रेस कर और यहाँ पे सिलेक्शन टूल जाऊँगा, ऑब्जेक्ट सिलेक्शन टूल लूँगा और पूरा ऑब्जेक्ट को ऐसा सेलेक्ट करके छोड़ दूंगा। तो इस तरीके का एक सिलेक्शन हो जाएगा। मेक श्योर आप सिलेक्शन करते हो ना इस टाइम पे आप थोड़ा सा इस चीज़ में ध्यान दीजिए। तो आल्ट और ऑप्शन होल्ड करते हुए थोड़ा सा इसको बेहतर कर लीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पे रफ सिलेक्शन कर रहा हूँ, ठीक है। मैं जब भी वीडियो बनाता हूँ ना थोड़ा जल्दी जल्दी में बना देता हूँ, तो आ, आप लोग को आ, लगता होगा कि NAF creative भाई ने तो ऐसा कर दिया, ऐसा ऐसा मत सोचना, क्योंकि जब हम लोग वर्क करने लग जाते हैं ना बहुत टाइम कंज्यूम होता है। तो मैं आपको सिखा रहा हूँ एज एक कॉन्सेप्ट दे रहा हूँ कि हाँ इस तरीके से हम लोग इमेज ले सकते हैं और इस तरीके से मॉडिफिकेशन कर सकते हैं बोल के, ठीक है। फिलहाल के लिए मेरे को अच्छा लग रहा है इसमें, तो इसको मास्क कर देता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा इसमें क्या करेंगे, रफनेस लाने के लिए, तो मैं इसमें जाऊंगा, राइट क्लिक करूंगा और फिल्टर में जाके अदर्स में जाके थोड़ा सा मैक्सिमम कर दूंगा, ठीक है। अब मैक्सिमम करने का फायदा क्या है कि थोड़ा सा एजेस है ना, थोड़ा सा ब्लर भी होगा, रफनेस जैसा होगा, ठीक है। तो ओके प्रेस कर दूंगा और इसमें थोड़ा इमेज में थोड़ा सा चेंजेस भी होगा, क्योंकि हम लोग को दिखेगा नहीं बट थोड़ा सा होगा, जिससे कि कुछ है या नहीं है यहाँ पे पता नहीं चलेगा। कंट्रोल टी प्रेस करता हूँ और इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। और एक और चीज करेंगे, यहाँ पे एक मैं बैकग्राउंड कलर लेता हूँ जो कि सॉलिड रहेगा, आ, पीछे का बैकग्राउंड, या फिर आप कोई सा भी एक पॉपअप कलर ले लीजिए जो कि इमेज में है। कलर लेने का टाइम पे आप ध्यान रखना, जो भी इमेज यूज कर रहे हैं उसका पीछे जो कलर है वो यूज करिए। देखिए येलो भी अच्छा लग रहा है, ऑरेंज भी अच्छा लग रहा है, तो मैं यहाँ पे येलो इस पे जाऊंगा और थोड़ा इसको क्या करूंगा, लाइट पे लाइट पे लेके जाऊंगा। ओके, थोड़ा लाइट पे लेके गया, ये हो गया हम लोग का एक चीज इमेजरी कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, टेक्स्ट लिखेंगे, ठीक है। कंट्रोल सी, टाइपोग्राफिकल चीज हम लोग लिखेंगे यहाँ पे। अभी यहाँ पे इस तरीके से हम लोग छोट अलग अलग चीज को कलेक्ट करके यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, एक हम लोग डिजाइन बना सकते हैं। तो हम लोग को रिसर्च करना पड़ेगा, ठीक है। इसके लिए ganesh chaturthi के लिए मैं यहाँ पे लेके आ रहा हूँ और हैप्पी गणेश को नीचे रख देता हूँ, हैप्पी ganesh chaturthi, ठीक है। तो 2023 भी लिख देते हैं, जो कि पढ़ने में अच्छा लगता है, क्योंकि ईयर्स पता नहीं रहता है कितने को आ, कौन सा ईयर्स पे कर रहे हैं बोल के। तो इमेज को मैं थोड़ा नीचे लेके आऊँगा, इमेज को यहाँ पे इसमें रख देता हूँ, इसका अलाइनमेंट्स करते हैं, ठीक है, सेंटर अलाइनमेंट्स, ओके ये हो गया अलाइनमेंट्स। बट स्पेसिंग थोड़ा सा ध्यान दे दी देना पड़ेगा यहाँ पे हम लोग, ये रह गया। और हैप्पी को मैं करता हूँ थोड़ा सा डेकोरेटिव, ठीक है, टाइपोग्राफिक में डेकोरेटिव डालना पड़ेगा क्योंकि हैप्पी मतलब हम लोग को ऐसा मोमेंट देना है जो कि लाइक लगे कि कुछ ना कुछ हाँ फेस्टिवल टाइप ऐसा कुछ हो रहा है। तो इसके लिए मैं जाऊंगा यहाँ पे एक फॉन्ट मेरा एस्टीन बोल के फॉन्ट है, ये बहुत ही मैं यूज करता हूँ फिलहाल के लिए मैं ये यूज करता हूँ। और बॉडी स्क्रिप्ट भी है ये मेन, ये इसको मैं छोटा करके यूज करता हूँ क्योंकि जब मैं हैप्पी लिखता हूँ ना, देखिए टेक्स्ट क्या हो रहा है, पूरा ऐसा हो रहा है। तो इसको क्या करेंगे, कंट्रोल टी प्रेस करेंगे, यहाँ पे जाएंगे, जो अपर केस है ना सभी कैप्स को बंद कर देंगे, थोड़ा सा ये हो जाएगा। और इसका स्पेसिंग थर्टी है, मैं फिफ्टी कर रहा हूँ, ओके, और इसको ओके प्रेस कर देते हैं, ये ठीक है। और ट्वेंटी को थोड़ा बड़ा करूंगा क्योंकि यहाँ पे पता चल रहा है, इमेज देख के पता चल रहा है कि क्या चीज हो रहा है और क्या चीज फेस्टिवल हो रहा है बोल के। तो हैप्पी ganesh chaturthi को मैं क्या करूंगा, ganesh को मैं थोड़ा सा हाईलाइट करना चाह रहा हूँ, तो यहाँ पे क्या कर दूंगा, चतुर्थी को यहाँ पे जाऊंगा, राइट क्लिक करूंगा और अब यहाँ पे मैं क्या करूंगा, ऑरेंज और मे बी रेडिश में लूंगा क्योंकि ये ऑरेंज ही दिख रहा है थोड़ा सा, इसको और लाइट पे लेके जाएंगे, लाइट पे बहुत डिम हो रहा है, तो यहाँ पे इसमें हाईलाइट कर देता हूँ। मतलब रेड है, मतलब आप कलर साइकोलॉजी में मत जाना क्योंकि मैं इमेजरी में से ले रहा हूँ। और इसको यहाँ पे क्या कर सकते हैं आप, अगर टाइपोग्राफी में ज्यादा ही खेलना चाहती हो या फिर कॉर्पोरेट के लिए बना रहे हो तो सिंपल रखो, जितना हो सके सिंपल रखो। और एक और चीज यहाँ पे क्या कर सकते हैं, शैडो। शैडो के लिए मैंने एक वीडियो बनाया था ऑलरेडी, तो उसको आपको जरूर देखना चाहिए, ठीक है, उसको भी देखिए। मैं ब्रश टूल ले रहा हूँ, ओके, सॉफ्ट ब्रश, ठीक है, सॉफ्ट ब्रश ले लिया। उसके बाद कलर पे जाएंगे, थोड़ा सा ग्रेस में लूंगा, ओके, और ब्रश को जितना हो सके बड़ा करिए, एक बार क्लिक करना है, ठीक है। देख सकते हैं कितना अच्छा शैडो ड्रॉप हो चुका है। इसका भी टेक्निक रहता है, तो इसके बारे में मैंने ऑलरेडी शैडो वाले वीडियो में बात किया है। थोड़ा सा और स्ट्रेच कर देंगे, ठीक है। शैडो में अपना क्रिएटिविटी डाल सकते हैं क्योंकि आ, ये चीज हम लोग को उतना हाईलाइट करना नहीं रहता है, तो इतना ध्यान नहीं जाता है। तो इसका ओपासिटी में भी मैं थर्टी परसेंट रखता हूँ, ठीक है, तो कि लगेगा ही नहीं कि कुछ यहाँ पे शैडो है बोल के, ठीक है। तो बहुत बड़ा हो गया है शैडो, एटलीस्ट थोड़ा सा छोटा करते हैं, ठीक है। थोड़ा इमेज को नीचे भी रख सकते हैं और यहाँ पे कंपनी का लोगो डाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कंपनी का लोगो मैं ब्रश टूल से एक मार्क भी कर देता हूँ, इसी में लोगो बोल देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे लोगो, ठीक है। तो मैं बेसिकली एक आपको समझा रहा था कि एआई टूल्स यूज करके हम लोग कैसे अलग किस्म का डिजाइन बना सकते हैं, क्योंकि ये चीज़ अभी ट्रेंड पे है। सो आई होप आपको समझ में आया होगा मैं क्यों बनाया। और यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, डेकोरेटिव फ्लावर्स रख सकते हैं, या फिर ganesh जी को मोदक पसंद है ना, मोदक यहाँ पे रख सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे मोदक, यहाँ पे मोदक रख सकते हैं एक पॉट में, या फिर थाली में मोदक रख सकते हैं। और यहाँ पे कुछ एक आ, हम लोग जो बैठने का चीज रहता है उसको रख सकते हैं, ठीक है। ये चीज आता है हम लोग का इमेजरी में। क्यों बेसिक बता रहा हूँ पता है, अगर आपका बेसिक क्लियर होगा ना, आप कुछ भी बना सकते हो, कुछ भी, समझ रहे हो। तो यहाँ पे आप लड्डू रख सकते हैं, ठीक है। और मे भी आपको कुछ हाईलाइट करना है तो मान लीजिए कंपनी का कुछ स्लोगन है तो यहाँ पे छो ये एरिया है ना, यहाँ पे स्लोगन कभी भी नहीं रखना, ठीक है। तो एंड ऑफ द यहाँ पे आके एक आप बॉक्स क्रिएट करके या फिर एक्शन क्रिएट करके यहाँ पे सी टी ए क्रिएट करके डाल सकते हैं। और इसमें भी एक मान लीजिए मैं यहाँ पे रेक्टेंगल ले लेता हूँ और कुछ चीज़ को हाईलाइट करना है तो रेक्टेंगल या फिर टाइपोग्राफिकल मैंने एक वीडियो बनाया था तो उसको जाके देख लीजिए, उसमें आपको पता चलेगा क्यों मैं ये चीज़ बता रहा हूँ बोल के। तो इस तरीके से कोई सा भी एक कलर ले लीजिए, मोस्टली मैं वाइट ही लेता हूँ क्योंकि वाइट वाइट में बहुत ही आइज आइज के लिए कॉन्ट्रास्ट बहुत ज़्यादा रहता है, तो कॉन्ट्रास्ट क्रिएट करता है इसमें, ठीक है। देख सकते हैं अभी हैप्पी हम लोग को दिखाई नहीं दे रहा है, 22 भी इतना बड़ा है बट दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन हम लोग को क्या हो रहा है कि इसमें हम लोग को क्या आइस, हम लोग का आँख कहाँ पे जा रहा है, ganesh chaturthi. तो इसी हिसाब से आप मेक श्योर डिजाइन बनाइए और happy Ganesh Chaturthi to all my YouTube family members and stay creative.